राजधानी में आज से परकोटे में मेट्रो दौड़ेगी। बड़ी चौपड़ से चांदपोल तक होगा मेट्रो का शुभारंभ। सीएम गहलोत वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से करेंगे उद्घाटन। सीएम गहलोत सीएमआर से वीसी के माध्यम से दिखाएंगे हरी झंडी और आज दोपहर 12 बजे उद्घाटन होगा। फेज वन बी के तहत बड़ी चौपड़ का मेट्रो का विस्तार हुआ है। चांदपोल से बड़ी चौपड़ प्रोजेक्ट का लोकार्पण और शाम चार बजे से ही यात्री मेट्रो की सेवाएं ले सकेंगे। यूडीएच मिनिस्टर शांति धारीवाल भी मौजूद रहेंगे। 21 सितंबर 2013 को फेज वन बी का शिलान्यास हुआ था। मनमोहन सिंह और सीएम गहलोत ने शिलान्यास किया था। चांदपोल से बड़ी चौपड़ तक भूमिगत कॉरिडोर बनाया गया। अब बड़ी चौपड़ से मानसरोवर के बीच की मेट्रो दौड़ेगी और मेट्रो से 26 मिनट में तय होगी 11.3 किलोमीटर की दूरी। मेट्रो से किफायती किराए में सुरक्षित सफर कर सकेंगे लोग और मेट्रो में दो स्टेशन तक की यात्रा के लिए मात्र छह रुपए लगेंगे। तीन से पांच स्टेशन तक की यात्रा अगर आप करते हैं और साथ ही बारह और छह से यात्रा आप करते हैं स्टेशन की तो अठारह रुपए लगेगा और इसके अलावा बड़ी चौपड़ से मानसरोवर तक दस स्टेशन के लिए बाईस रुपए लगेंगे। 1126 करोड़ रुपए इस प्रोजेक्ट पर खर्च किए हैं और लंबे समय से जयपुर की जनता इंतजार कर रही थी मेट्रो सेवा का, तो आज शाम चार बजे से ही आप मेट्रो की सेवा का लाभ ले सकेंगे। चलिए अधिक जानकारी के लिए हमारे सहयोगी दिनेश कसाना हमारे साथ फिलहाल जुड़ चुके हैं। दिनेश, आज जयपुर की जनता लंबे समय से जिस बात का इंतजार कर रही थी, मेट्रो सेवा का लाभ लेने का इंतजार कर रही थी, आज शाम चार बजे से मेट्रो की सेवा ले सकेंगे जयपुर के जो जनता है वो। साथ ही इस बार क्या क्या चीजें नई होने वाली हैं, किराए में भी काफी रियायतें दी गई हैं और क्या तमाम चीजें हैं जो जयपुर की जनता के लिए खास?
बिल्कुल मनीषा, कोरोना पूरे कोरोना काल के बाद आज से जयपुर में मेट्रो शुरू होगी, लेकिन आज से मेट्रो क्योंकि खास इसलिए है, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत बड़ी सौगात जयपुर वासियों को देंगे। आज बड़ी चौपड़ से चांदपोल तक metro phase metro phase one B का शुभारंभ आज से होने जा रहा है, तो उसके लिए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत दोपहर 12 बजे वीसी के जरिए वर्चुअल कॉन्फ्रेंस के माध्यम से सीएमआर से हरी झंडी दिखाएंगे और उसके बाद ये मेट्रो की सेवाएं फेज वन बी की शुरू हो जाएंगी।
जी। हम्म।
देखिए, करीब लंबे समय से इंतजार था और करीब डेढ़ साल बाद ये मेट्रो की जो इंतजार था वो नियत समय पर शुरू नहीं हो सकी, लेकिन डेढ़ साल बाद ये सेवाएं शुरू होने जा रही हैं। तो आज जयपुर वासियों को ये बड़ी सौगात मिलेगी। Jaipur Metro अब बड़ी चौपड़ से मानसरोवर चल मानसरोवर तक चल सकेगी। फेज वन में मेट्रो की सेवाएं पहले चांदपोल से मानसरोवर तक शुरू हो गई थी, लेकिन अब भूमिगत मेट्रो फेज वन बी में चांदपोल से बड़ी चौपड़ तक बनाई गई है।
जी।
तो पूरी भूमिगत है, जो ट्रैक बनाया गया है, जो मेट्रो के स्टेशन बनाए गए हैं वो भी भूमिगत हैं। साठ फीट नीचे जाकर यात्रियों को मेट्रो की सेवाएं मिलेगी।
जी।
तो आज से जयपुर परकोटा वासियों की बात करें या जयपुर शहर वासियों की, देखिए बड़ी सौगात है, चूंकि परकोटे में वैसे भी भीड़ भाड़ वाला इलाका है और मेट्रो की सेवाएं शुरू होने से यहाँ पर ट्रैफिक भार तो कम होगा, उसके साथ ही प्रदूषण से भी निजात मिलेगी और लोगों के समय की भी बचत हो सकेगी।
हम्म।
तो अब परकोटे के जो शहरवासी हैं वो अब बड़ी चौपड़ छोटी चौपड़ से मानसरोवर की जो यात्रा है वो मेट्रो के माध्यम से कर सकेंगे।
हम्म।
दोपहर चार बजे से ये मेट्रो की सेवाएं शुरू हो जाएंगी और यात्री इनका लाभ ले सकेंगे। दोपहर बारह बजे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, उनके साथ यूडीएच मंत्री शांति धारीवाल, वो हरी झंडी दिखाकर इसको शुभारंभ कर देंगे। लेकिन देखिए बड़ी बात यह है कि आज मुख्यमंत्री अशोक गहलोत इस पर भी कोई बड़ी घोषणा कर सकते हैं, चूंकि मेट्रो फेज बी की भी डीपीआर बन चुकी है।
हम्म।
सीतापुरा से अंबाबाड़ी तक मेट्रो फेज बी का निर्माण होना है और उसके लिए डीपीआर बन चुकी है, तो उसकी भी आज मुख्यमंत्री अशोक गहलोत घोषणा कर सकते हैं। फेज वन बी का आज शुभारंभ होगा, उसके साथ ही फेज बी की भी कोई बड़ी घोषणा मुख्यमंत्री अशोक गहलोत कर चुके हैं। पहले भी उन्होंने संकेत दिए थे कि जल्द ही फेज वन बी, फेज बी का भी कार्य प्रारंभ हो जाएगा। तो डीपीआर बना ली गई है, सेंटर को भेज दी गई थी केंद्र को, लेकिन इसके बाद अब घोषणा का इंतजार था।
हम्म।
तो आज माना जा रहा है कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत इसकी भी बड़ी घोषणा कर सकते हैं। तो सीतापुरा से और अंबाबाड़ी तक मेट्रो फेज बी का कार्य शुरू होने से जयपुर वासियों को एक बड़ी खुशखबरी होगी और आने वाले दिनों में Jaipur Metro का विस्तार होगा, तो जयपुर शहर वासियों को एक बड़ी सौगात कही जा सकती है।
बिल्कुल।
तो आज फेज वन बी का शुभारंभ जयपुर शहर में हो जाएगा, तो अब जयपुरवासी बड़ी चौपड़ से मानसरोवर तक की यात्रा मेट्रो के माध्यम से कर सकेंगे।
जी, जयपुर शहर में लगातार विकास के कार्य हो रहे हैं दिनेश, और अब मेट्रो सिटीज की नाम में जयपुर का भी नाम शामिल है।
मनीषा।
एक और जानकारी आपसे ये चाहेंगे, गौरतलब ये भी है कि अब स्मार्ट कार्ड से ही लोग मेट्रो में सफर कर सकेंगे, टोकन सिस्टम अब नहीं चलेगा।
आ, बिल्कुल, देखिए कोरोना के चलते ये बदलाव किए गए हैं।
हम्म।
पहले टोकन सिस्टम जो चलता था उसको बदला गया है, क्योंकि संक्रमण फैलने का खतरा रहता है।
बिल्कुल।
टोकन एक यात्री से दूसरे यात्री को दिया जाता है, तो टोकन से संक्रमण फैलने का खतरा रहता है, इसलिए स्मार्ट कार्ड की सुविधा दी गई है कि आप सौ रुपए में स्मार्ट कार्ड खरीदिए, उसके बाद उसको रिचार्ज करवा सकते हैं।
हम्म।
तो रिचार्ज के माध्यम से जो भी स्मार्ट कार्ड है उसी से आपका बैलेंस होगा और वो टिकट की सुविधा, टोकन की सुविधा अब खत्म कर दी गई है। तो अब स्मार्ट कार्ड बनवाइए, स्मार्ट कार्ड खरीद सकते हैं और उसके बाद यात्री यात्रा कर सकेंगे और उसको रिचार्ज भी करवा सकते हैं। मनीषा।
बिल्कुल दिनेश, बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी हमारे साथ साझा करने के लिए। तो हमारे सहयोगी ने जिस प्रकार से बताया, आज जयपुर की जनता के लिए बेहद खास दिन है। चार बजे के बाद मेट्रो की सेवा आप ले सकेंगे, साथ ही किराए में काफी कुछ रियायतें हैं, लेकिन याद रखिएगा इस बार टोकन सिस्टम नहीं चलने वाला है। स्मार्ट कार्ड अगर आपके पास है, स्मार्ट कार्ड अगर आपने इश्यू करवाया है, बनवाया है, तो ही आप मेट्रो में सफर कर सकेंगे।